गnda समय को चाना समय को नाव किया लक्मी च्यार एक घंटे किंम्त हे थी किया बता है sudah के तो लोग पाझन के लिए ती गंटा बैठेंगे सुचनल के च्रिउप पड़ा रहता है लोग बढ़ते ही नहीं है यहां पर बैठने के लिए 30 रुप्या है चलो कोई बात नहीं है यह तो एक दिन में जितना रुप्या कमा लेता है यह तो एक दिन में दो तिन चार खरीद लेंगे भाई आप देख सकते हैं कि दोस्तों आपको फिर चेक नहीं ब् आप लोग देख सकते होंगे बीडियो में पूरा बने रहेना वीडियो में बहुत अची चीज हम अब को दिखाएंगे और बहुत इंटरेस्टिंग हुआ है और आप लोग वीडियो को जरूर लाक्त तक जरूर देखना एक बार और हम लोग बीडियो अच्छा लगता है सब्सक्राइब जरूर करना कॉमेट करना और शेयर करना चले दूस्तों वीडियो में हम चलते हैं अभी चल चल के जा रहे हैं बहुत दिन के बाद में हम लोग का चैनल में डाले नहीं थे तो इसलिए हम सोचे तो थोड़ा दूर जाके आप लोग के लिए वीडियो बनाते है समंदर के पास आ गये हैं हम लोग यहाँ पर गौपालपूर के यह सीडी में हम उतर रहे हैं अभी समंदर का मजा लेते हुए हम हवा देते हुए हम जा रहे हैं अभी अब च्यार एक घंटे के किमत है 30 रुपिया क्या बता है यह गंटे के किमत 30 रुपिया तो लोग 30 रुपिया दे के घंटा बैठेंगे शुचे और क्या बता है हम इसको पूछते हैं हम अभी एक सवारी बैठेंगे नहीं है भाई घोड़े के सवारी कितना तुर कुमांगी आप सव मिट्र जाना सव मिट्र आना गोड़े का नाम क्या है लक्मी अच्छा अध्यक्ति आप देख सकते हुगे घोड़े का नाम लक्मी है लेकिन घोड़े लंगड़ा है कि अ कर दो कि अ हुआ है हुआ है उन्हार पारी उन्हारी पुल्यक।